ना आटा, ना मैदा, ना ही तेल। सत श्री अकाल दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही यूनिक सी रेसिपी लाई हूँ, बहुत जल्दी बन जाएगी और एकदम यूनिक सा इसका टेस्ट है, खाने वाला भी नहीं बता पाएगा कि आपने इसे बनाया किससे है। तो आज की रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर तीन घंटे पहले मसूर की दाल ले ली थी और इसे मैंने बढ़िया से धोकर पानी में भिगो दिया था। अगर आपके पास समय है तो चार घंटे के लिए भी आप इसे भिगो सकते हैं, जितना भी समय हो ज़्यादा वक्त के लिए भी आप इसे भिगो कर रख सकते हैं। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसको बहुत अच्छी तरह से दो तीन बार साफ पानी से धोएँगे और उसके बाद मैंने इसे एक छलनी में निकाल दिया है ताकि इसका एक्सेस वाटर निकल जाए। अब हमने यहाँ पर ले लिया है एक मिक्सर जार और जो दाल हमने भिगो कर रखी थी ना, वो सारी दाल अब हम इस स्टेज पर मिक्सर जार में ऐड कर देंगे और अब हमें इसे पीसना है। दोस्तों, पीसते वक्त हमें इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है और आपको इसे कंटिन्यू चलाकर बिल्कुल इसकी पेस्ट भी नहीं बनानी है। आपको इसे पल्स मोड पर चलाना है, थोड़ा चलाएँगे फिर रोकेंगे, फिर चलाएँगे फिर रोकेंगे। हमें यहाँ पर इस तरह की दरदरी पिसी हुई दाल चाहिए, इस बात का आप ध्यान दीजिएगा। हमें इसे बस थोड़ा सा ही पीसना है। अब उसके बाद मैंने यहाँ पर दो छोटे साइज के प्याज ले लिए थे, उन्हें रफली काट कर मैंने इसमें ऐड कर लिया है। लहसुन की चार से पांच कलियां हमने इसमें डाल दी हैं। साथ ही मैंने इसमें तीन बड़े चम्मच टमाटो केचप के डाले हैं। अगर आपके पास टमाटो प्यूरे है, कुक्ड प्यूरे है, तो आप वो भी इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ ही हम इसमें डालेंगे काफ़ी सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और उसके साथ अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून नमक या फिर स्वाद के अनुसार नमक और एक टीस्पून पिसी हुई काली मिर्च का पाउडर। ये सारी चीज़ें हमें मिक्सर जार में इसी स्टेज पर ऐड करनी है। अब हम लगाएंगे इसका ढक्कन और इसे भी हमें पल्स मोड पर, यानी कि थोड़ा चलाएंगे फिर रोकेंगे, फिर चलाएंगे फिर रोकेंगे। इसकी बिल्कुल पेस्ट नहीं बनानी है, इस बात का भी आपको ध्यान देना है। जब हम इसमें प्याज और चीज़ें डालेंगे ना तो फिर ये थोड़ा सा इसका जो टेक्सचर है स्मूथ हो जाएगा, बट यहाँ पर भी आपको इसे दरदरा सा ही पीस कर तैयार करना है। ये देखिए मैं आपको क्लोज से दिखा रही हूँ, बिल्कुल हमने इसकी पेस्ट नहीं बनाई है। हरे धनिए की भी कुछ पत्तियां हमें इस तरह से दिखाई दे रही हैं। तो आप भी इसे बिल्कुल इसी तरह से पीस कर तैयार कर लें। अब यहाँ पर मैंने इसे मिक्सिंग बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है और आप यहाँ पर इसकी थिकनेस देख सकते हैं, बहुत अच्छी तरह से सॉफ्ट मिश्रण बना है, पर बहुत ज़्यादा रनी नहीं है और बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। अगर फिर भी आपको लगे कि दाल को आपने थोड़ी देर कम भिगोया है तो एक दो चम्मच पानी डालकर आप उसको थोड़ा सा सेटल कर सकते हैं। अब दूसरी ओर मैंने तवे पर दो बूंद तेल से तवे को बढ़िया से ग्रीस कर लिया है। जब तवा हमारा हल्का गर्म होगा ना, उस स्टेज पर आप यहाँ पर देख सकते हैं एक चम्मच भरकर मैं इस नाश्ते को तवे के ऊपर डाल रही हूँ और इस तरह से आप भी इसे ऐड कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए हमें अपने हाथों का यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, आप चम्मच से ही बढ़िया से मिश्रण भरकर इसके ऊपर डाल दें। और यहाँ पर हम इसकी शेप को सेटल करेंगे तो आप किसी भी चम्मच या स्पैचुला से ही इसे इस तरह से सेटल कर सकते हैं। ये देखिए, आप यहाँ पर इसका चीला भी बना सकते हैं दोस्तों, मैं मेंशन करना चाहूँगी, अगर आप चाहें देर हो रही है आपको, फटाफट खाना चाहते हैं तो तवे पर थोड़ा सा ऑयल लगाइए, इसको अच्छे से फैला दीजिए। उसको कुक होने में बहुत जल्दी और बहुत कम समय लगता है, बढ़िया से वो कुक हो जाता है। और चाहें तो इस तरह से इसकी टिक्की या पैटीज भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे इस तरह से टिक्की की शेप दे रही हूँ। एक चम्मच भर के मैंने मसाला डाला था, उसको अच्छी तरह से ऊपर से प्रेस करेंगे। ध्यान रखना ये बहुत ज़्यादा थिक भी ना हो और कॉर्नर से भी इसको इक्वल कर देंगे। अब आप देखिए दोनों साइड से अलटते पलटते हुए लो टू मीडियम फ्लेम पर बढ़िया सा क्रिस्पी होने तक इसे पकाएँगे। दोस्तों, इस नाश्ते को आप बिल्कुल कम तेल में जैसे मैंने बनाया है वैसे भी बना सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि काफ़ी अच्छा क्रिस्पी रिजल्ट हो और थोड़ा और जल्दी बन जाए तो आप थोड़ा शैलो फ्राई भी इसे कर सकते हैं, वो बिल्कुल मर्जी आपकी है। मैं आज इसे बिल्कुल हेल्दी वे में बना रही हूँ क्योंकि टेस्ट में बहुत ज़्यादा डिफरेंस इसके नहीं आता है। आप चाहें तो यहाँ पर इसे कवर करके भी एक साइड से कुक कर सकते हैं, फिर फ्लिप कर सकते हैं। आपको इसे बहुत अच्छी तरह से अंदर तक कुक करना ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये देखिए, मुझे यहाँ पर इसे कुक करने में आठ से दस मिनट लग चुके हैं, पर ये बहुत बढ़िया से अंदर तक सिक चुका है। अब हम यहाँ पर इसे बाहर निकाल लेते हैं और ये हेल्दी सा नाश्ता बनकर एकदम तैयार है दोस्तों। इसे बनाने में हमें कोई बहुत ज़्यादा तामझाम करने की भी ज़रूरत नहीं है और फटाफट से बनकर तैयार हो जाएगा। अब लास्ट में इसे सर्व करते वक्त इसके ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला और हमारी ये रेसिपी बिल्कुल बनकर तैयार है। तो आप इस रेसिपी को एक बार पक्का ट्राई करना। आप इसे हरे धनिया की चटनी के साथ, मेयोनीज के साथ या किसी के साथ भी सर्व कीजिए। ये बच्चे बड़े सभी को पसंद आएगी। टिफ़िन बॉक्स में आप उन्हें दे सकते हैं। अंदर से बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है, बाहर से क्रिस्पी है।
इसकी माँ की बड़ा गरम था यार, अंदर से जल गया मेरा हाथ।
तो आप इसे पक्का बनाना और मुझे ज़रूर बताना कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी।